Hello friends, मैं Sharda Thanvi अपने यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ। आज अपने इस वीडियो में मैं आपको कक्षा 12th की political science की बुक का पार्ट फर्स्ट का यूनिट फोर्थ का चैप्टर सेकंड करवा रही हूँ, पर्यावरण में प्राकृतिक संसाधन। कई बच्चों को बुक्स लगती है स्लीपिंग पिल्स की तरह, उनको बुक्स खोलते ही नींद आने लगती है, लेकिन परीक्षा तो परीक्षा है, बोर्ड के पेपर आ जाएंगे। तो आप लोगों की तैयारी के लिए मैंने अपने इस वीडियो में सेकंड चैप्टर को थोड़ा शॉर्ट करके पूरा समझाते हुए अच्छी तरीके से बताया है, जिसके अंदर आपको पॉइंट टू पॉइंट हर चैप हर पॉइंट टू पॉइंट हर पॉइंट का बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्लेनेशन मैंने अपने इस वीडियो में देने का प्रयास किया है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें, जिसके लिए आपको वीडियो पर दिए गए बेल आइकन को दबाना है। तो हम शुरू करते हैं चैप्टर सेकंड, माता भूमि पुत्रो अहम पृथ्विया। भारतीय संस्कृति में माता को, ये प्रकृति को क्या कहा गया है? माँ कहा गया है। इसका संरक्षण करना इसलिए हमारा नैतिक कर्तव्य भी बन जाता है। राजस्थान के जो हम चैप्टर प्रारंभ करते हैं, इसके अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट है खेजड़ली गांव का एक आंदोलन जो हुआ था बिश्नोई समाज में। बिश्नोई समाज के अंदर जो आंदोलन हुआ अमृता देवी के नेतृत्व में, वो हुआ 21 सितंबर 1730 को। अमृता देवी के नेतृत्व में राजस्थान के खेजड़ली गांव में एक आंदोलन हुआ प्रकृति को बचाने के लिए, प्रकृति को, प्रकृति के संरक्षण हेतु, खेजड़ी के गांवों को बचाने के लिए, खेजड़ी के वृक्षों को बचाने के लिए जो लोग थे खेजड़ी के वृक्षों के ऊपर लिपट गए और उन्होंने ये कहते हुए अपनी आहुति दे दी कि सिर सांटे रुख रहे तो भी सस्तो जान, अर्थात हमारे लिए सिर के बदले अगर वृक्ष जीवित रहता है तब भी हम सब इसके लिए तैयार रहते हैं। बिश्नोई, बिश्नोई का संप्रदाय जो 20 प्लस 9 बिश्नोई उनतीस, ट्वेंटी नाइन सूत्रों को मानते हैं, ये सूत्र प्रकृति संरक्षण हेतु बहुमूल्य नियम है। तो ये एक आंदोलन हुआ था किसको बचाने के लिए? खेजड़ी के वृक्षों को बचाने के लिए 21 सितंबर 1730 को अमृता देवी के नेतृत्व में राजस्थान के खेजड़, खेजड़ली गांव के अंदर। अब आता है हमारे पास में पर्यावरण संरक्षण की आवश्यकता। जो पर्यावरण संरक्षण की बार बार मांग चलती चली जा रही है, इसको वास्तव में आवश्यक क्यों है, इसके ऊपर कि पर्यावरण संरक्षण की आवश्यकता क्यों है, इसके ऊपर आप अगर प्रकाश डालें, परीक्षा में क्वेश्चन आता है, तो ये देखिए आवश्यकता क्यों है। जहां दुनिया की आबादी लगातार बढ़ रही है बच्चों, तो दूसरी ओर दुनिया की आबादी बढ़ते हुए क्या होता है, कृषि योग्य भूमि का क्षेत्रफल भी कम होता जा रहा है, क्योंकि लोगों को रहने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा जमीन की आवश्यकता हो रही है।
तो इससे क्या हो रहा है, क्षेत्रफल, भूमि का क्षेत्रफल भी कम होता जा रहा है और मृदा की उर्वरा शक्ति भी कम होती जा रही है। पशु हेतु चरागाहों की कमी से दूध उत्पादन भी प्रभावित हो रहा है। कृषि उत्पादन में कमी से बढ़ती जनसंख्या को खाद्यान्न उपलब्ध करवा पाना भी सभी देशों की सरकारों के समक्ष एक मुख्य चुनौती के रूप में भी बन गया है। तो पर्यावरण की संरक्षण, पर्यावरण संरक्षण की जो आवश्यकता है वो लगातार बढ़ती जा रही है। भूमि का जो कहते हैं हम पृथ्वी, पूरा का पूरा पृथ्वी का केवल सत्तानवे प्रतिशत, एक तिहाई भाग पर हम केवल विद्यमान है। जो रहने योग्य भूमि है वो केवल इतनी ही है। विश्व में 97 प्रतिशत जल महासागर व समुद्रों में खारे जल के रूप में विद्यमान है, जो कि इतना जल विद्यमान होने के ऊपर भी क्योंकि वो खारा है इसलिए हमारे उपयोग के योग्य भी नहीं है। इसलिए हमारे को पर्यावरण संरक्षण की आवश्यकता है। अब पर्यावरण प्रदूषण के कारण क्या है? कारण छोटा सा अगर क्वेश्चन आता है पर्यावरण प्रदूषण के कारण क्या है, तो देखिए वनों की कटाई, वनस्पति व जीवों के संबंधों में कमी, औद्योगिकरण, शहरीकरण में वृद्धि, तकनीकी का अप्रत्याशित प्रसार, जनसंख्या विस्फोट, परमाणु भट्टियों में पैदा होने वाले रेडियोधर्मी ईंधन की राख, इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरणों से भी पर्यावरण प्रदूषण बढ़ रहा है। ये सारे के सारे मैंने आपको बताए हैं अभी पर्यावरण प्रदूषण के कारण। अब आता है हमारा एक topic global warming. Global warming वास्तव में है क्या, इसको कहेंगे हम वैश्विक तापमान, जो पूरे विश्व का तापमान है जो निरंतर लगातार बढ़ता चला जा रहा है। क्यों बढ़ता जा रहा है, इसको हम समझेंगे ग्रीन हाउस यानी कि पौध घर के प्रभाव से। ग्रीन हाउस एक बच्चों उस कमरे को कहते हैं जिसमें पौधे पैदा किए जाते हैं। इस कक्ष की दीवारें होती हैं उष्मारोधी होती हैं, जो उष्मा को आने, अंदर तो आने देती हैं लेकिन बाहर नहीं निकलने देती हैं। उष्मारोधी पदार्थों तथा छत ऐसे कांच की दीवारों से बनी होती है जिसमें सूर्य का प्रकाश व ऊर्जा पौध घर में प्रवेश कर जाए लेकिन उष्मा बाहर नहीं निकल पाए। मैंने अभी बताया जैसे ग्रीन हाउस एक ऐसे कमरे को कहते हैं जहां पर प्रकाश आ तो जाए लेकिन वहां से उष्मा वापस बाहर नहीं निकल पाए। ये होता है ग्रीन हाउस, जिसमें जो गैसें होती हैं, ग्रीन हाउस की गैसें मैं आपको मुख्य मुख्य गैसें बता रही हूँ, carbon dioxide, CO2, methane, nitrogen oxide, chlorofluorocarbon. इन गैसों के प्रभाव से पृथ्वी का तापमान लगातार बढ़ता जा रहा है, जिसको हम कहते हैं ग्लोबल वार्मिंग। आगे चैप्टर में हमारे पास में जो आता है टॉपिक आता है ग्लोबल वार्मिंग के कारण क्या है। जो वैश्विक तापमान निरंतर बढ़ता चला जा रहा है उसके वास्तव में मुख्य कारण क्या उभर करके आते हैं। सबसे ज़्यादा तो बच्चों अगर हम कहें तो मनुष्य की गतिविधियां ही जो वैश्विक तापमान को बढ़ाने के लिए उत्तरदायी हैं। सबसे ज़्यादा जो है जिम्मेदार तो मनुष्य और उसकी गतिविधियां ही हैं।
उसके बाद में अगर हम देखें दूसरा कारण, बड़ा कारण देखें तो जंगलों का विनाश। जंगलों का बड़ी संख्या में हो रहा विनाश इसका दूसरा प्रमुख कारण है। एक फिर आती है शहरों का जो लगातार बढ़ता जा रहा है, शहरों का शहरीकरण जो बढ़ता जा रहा है, एयर कंडीशनर व रेफ्रिजरेटर का प्रयोग जो लोग बाग अपने आर्थिक उपयोग के लिए बहुत ज़्यादा करने लगे हैं। इसके अंदर जो बच्चों गैस उपयोग होती है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जो कि ओजोन परत के लिए सबसे ज़्यादा घातक गैस के रूप में मानी जाती है। ओजोन परत के जो छेद के लिए सबसे ज़्यादा उत्तरदायी गैस मानी जाती है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जिसका उपयोग सबसे ज़्यादा होता है एयर कंडीशनर और रेफ्रिजरेटर में, जिसको कहते हैं हम सीएफसी गैस का उत्सर्जन करते हैं ये एयर कंडीशनर और रेफ्रिजरेटर, जो ओजोन परत में छेद करने के लिए प्रमुख उत्तरदायी कारक मानी जाती है और जिसके कारण से वैश्विक तापमान लगातार बढ़ता चला जा रहा है। बिजली उत्पादन के लिए जीवाश्म ईंधन का इस्तेमाल बड़ी मात्रा में करना पड़ता है, जिससे जलने से क्या होती है, कार्बन डाइऑक्साइड पैदा होती है, जो ग्रीन हाउस गैसों के प्रभाव को लगातार बढ़ा रही है और जिसका जो नतीजा आता है हमारे सामने ग्लोबल वार्मिंग के रूप में हमारे सामने आ रहा है। अब आता है ग्लोबल वार्मिंग के प्रभाव। प्रभाव में देखिए जो है हमारे पास में सबसे पहला पॉइंट आता है वातावरण का बढ़ता तापमान। ग्लोबल वार्मिंग से क्या है, लगातार वातावरण का ताप, तापमान में, औसत तापमान में जो धरती के तापमान में 0.3 से 0.6 डिग्री सेल्सियस की लगातार बढ़ोतरी हो रही है और आने वाले सालों में ग्लोबल वार्मिंग लगातार बढ़ती चली जाएगी। उन्नीस सौ अठारह सौ पचानवे के बाद में जो सबसे ज़्यादा गर्म साल जो दर्ज किया गया वो 2012 को दर्ज किया गया। दूसरा आता है हमारे पास में प्रभाव समुद्र सतह में बढ़ोतरी। ग्लोबल वार्मिंग से धरती का तापमान बढ़ रहा है। ग्लेशियर पर जो जमा पानी है, ग्लेशियर क्या कहलाती है, ग्लेशियर को हम कहते हैं बर्फ की चट्टानें। ग्लेशियर होती हैं बर्फ की चट्टानें। इस जो बर्फ जमी हुई है वो पिघल रही है गर्मी के कारण। कई स्थानों पर यह प्रक्रिया शुरू भी हो चुकी है और जो ग्लेशियर के पिघलने से समुद्रों में पानी की मात्रा बढ़ती चली जा रही है और जो कि हमारे सामने बहुत बड़े-बड़े तूफानों के रूप में सामने आती है। 18 समुद्री जल स्तर बढ़ने से दुनिया के 18 द्वीप अभी तक जलमग्न हो चुके हैं, यानी कि खत्म हो चुके हैं और भारत के ऊपर भी ये खतरा लगातार बढ़ता चला जा रहा है। भारत में असम और ब्रह्मपुत्र नदी के बीचों बीच दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप माजुली कहाँ स्थित है? देखिए, भारत के असम में ब्रह्मपुत्र नदी के बीचों बीच स्थित दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप माजुली बाढ़ के कारण खतरे में है। इसका क्षेत्रफल जो था एक हजार दो सौ सत्तासी वर्ग किमी से घट करके केवल मात्र पाँच सौ सत्तावन वर्ग किमी रह गया है और 2020 तक ऐसी आशंका की जा रही है कि 14 द्वीप पूरी तरीके से समाप्त हो जाएँगे। तीसरा जो आता है हमारे पास में मानव स्वास्थ्य पर असर। ग्लोबल वार्मिंग से बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ रहा है किसके ऊपर? मनुष्य के ऊपर भी बहुत ज़्यादा असर पड़ रहा है, प्रभाव पड़ रहा है और इससे कई लोगों को अपनी जान से हाथ भी धोना पड़ेगा, संक्रामक रोग बढ़ेंगे, जिसमें मलेरिया, डेंगू, येलो फीवर जैसे संक्रामक रोग बढ़ने की आशंका बताई जा रही है। पशु पक्षियों और वनस्पतियों पर भी असर पड़ेगा। किससे? ग्लोबल वार्मिंग से। ग्लोबल वार्मिंग का पशु पक्षियों और वनस्पति पर गहरा प्रभाव माना जा रहा है। गर्मी बढ़ने से जो पशु पक्षी हैं पहाड़ी इलाकों की ओर प्रस्थान करेंगे, लेकिन इस प्रक्रिया में कुछ ना कुछ अपना पूरा अस्तित्व ही खो देंगे। शहरों पर असर मैंने पहले भी बताया था, गर्मियों में अधिक गर्मी और सर्दियों में अधिक सर्दी पड़ने से क्या हो रहा है, एयर कंडीशनर और रेफ्रिजरेटर का प्रयोग निरंतर बढ़ता जा रहा है, जिसके अंदर की प्रयुक्त की जाने वाली सीएफसी यानी कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन ओजोन परत में के लिए अत्यधिक हानिकारक गैस है, जो भी ग्लोबल वार्मिंग का बहुत एक बड़ा कारण बन के सामने आ रही है। और ये सारे के सारे ग्लोबल वार्मिंग के प्रभाव मैंने अभी आपको बताए हैं।
चैप्टर का अगला टॉपिक है हमारे पास में ग्लोबल वार्मिंग रोकने के उपाय। उपाय कौन कौन से हैं? देखिए, ये हम जागरूकता बढ़ा करके ही इसे नियंत्रित कर सकते हैं। ग्लोबल वार्मिंग को जो मानवीय गतिविधियाँ हैं उनको नियंत्रण में करके हम इनको, इसको रोक सकते हैं। मानव में जागरूकता पैदा करके पर्यावरण के प्रति हम इसे ग्लोबल वार्मिंग को रोक सकते हैं। और इसके लिए जरूरी है कि हम अपने आसपास के वातावरण को, पर्यावरण को हरा भरा रखें, कार्बनिक ईंधन के प्रयोग में कमी लाएं, कार्बन मुक्त ऊर्जा संसाधन के प्रयोगों को प्रोत्साहन दें और वनों की कटाई को रोकने के समुचित प्रयास करें। तो ये तीन चार जो उपाय हैं इनको करके हम ग्लोबल वार्मिंग को रोक सकते हैं। अब जलवायु परिवर्तन पर अगला जो टॉपिक है, जलवायु परिवर्तन पर वैश्विक चिंतन। जलवायु परिवर्तन पूरे विश्व के सामने एक बहुत बड़ी समस्या के रूप में उभर करके आ रहा है। तो इसके ऊपर पूरे देशों का जो एक संघ बनाया गया, उसका जो उसके लिए जो सारा का सारा पूरे विश्व ने मिलकर के इसके ऊपर जो घोषणा पत्र जारी किए, सारा का सारा चिंतन किया गया, वो सारा का सारा हम इसमें इस, आपको इस टॉपिक में बता रही हूँ। जलवायु परिवर्तन पर वैश्विक चिंतन जो शुरू हुआ, इसके लिए सबसे पहला प्रयास किया गया 16 जून उन्नीस सौ बहत्तर के मध्य स्टॉकहोम स्वीडन में मानवीय पर्यावरण पर संयुक्त राष्ट्र संघ का सम्मेलन, संयुक्त राष्ट्र का सम्मेलन हुआ। इसके जस्ट तकरीबन उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ, उसके बाद में उन्नीस सौ बयासी में 10 से 18 मई को उन्नीस सौ बयासी में नैरोबी केन्या में राष्ट्रों का सम्मेलन हुआ, जिसमें पर्यावरण से जुड़ी विभिन्न कार्य योजनाओं का एक घोषणा पत्र भी स्वीकार, स्वीकृत किया गया। इसके बाद में फिर 10 वर्ष बाद में, यानी कि आ, सबसे पहला हुआ उन्नीस सौ बहत्तर, उसके बाद में हुआ उन्नीस सौ बयासी, उसके बाद में हुआ उन्नीस सौ बानवे। याद करने का तरीका देख लिया, दस दस वर्ष बाद में। उसके बाद में हुआ स्टॉकहोम सम्मेलन की बीसवीं वर्षगांठ पर 3 से 14 जून को उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो ब्राजील में संयुक्त राष्ट्र पृथ्वी शिखर सम्मेलन हुआ, जिसमें एक संधि के ऊपर हस्ताक्षर किए गए जो हुई जलवायु परिवर्तन पर United Nation Framework Convention on Climate Change
नामक संधि हस्ताक्षरित की गई इस सम्मेलन में, जिसके तहत जलवायु परिवर्तन पर पहला संयुक्त सम्मेलन हुआ कॉप वन वर्ष उन्नीस में, जो हुआ बर्लिन, जर्मनी में, और जिसके अभी तक 20 से अधिक सम्मेलन हो चुके हैं। हर वर्ष, प्रत्येक वर्ष सम्मेलन हो रहा है। इस आपकी जो पुस्तक में है, दो सम्मेलन दे रखे हैं 2014 का कॉप ट्वेंटी और कॉप ट्वेंटी वन। दो सम्मेलन दे रखे हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2014 और दूसरा सम्मेलन संयुक्त राष्ट्र संघ जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2015। तो अभी अब जब हम कर रहे हैं तो अब कर रहे हैं हम संयुक्त राष्ट्र संघ जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2014 के मैं मुख्य बिंदु बता रही हूं आपको। ये हुआ पेरू की राजधानी, पेरू एक देश है, पेरू की राजधानी लीमा में 1 से 14 दिसंबर 2014 तक आयोजित किया गया। किसका सम्मेलन? जलवायु परिवर्तन संबंधी जो संयुक्त राष्ट्र संघ का सम्मेलन किया गया, जिसको नाम दिया गया कॉप ट्वेंटी। ये 2014 तक आयोजित, 2014 को आयोजित किया गया। दुनिया के एक सौ चौरानवे देशों के प्रतिनिधियों ने भाग लिया इसमें, सबसे एक मेन बात, ठीक है। इसके अंदर पेरू के पर्यावरण मंत्री मैनुअल पुलगर विदाल ने इस सम्मेलन की अध्यक्षता की और सम्मेलन को संयुक्त राष्ट्र के सचिव बान के महासचिव बान की मून ने भी संबोधित किया और भारत का जो प्रतिनिधित्व किया पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने। दूसरी इसकी जो मेन विशेषता है वो है बड़ी उपलब्धि, वैश्विक कार्बन उत्सर्जन में कटौती के प्रारूप को स्वीकृति मिली इस सम्मेलन में। तीसरा, भारत के लिए सबसे बड़ी सफलता यह थी कि सहमति प्रारूप में जो सहमति प्रारूप स्वीकृत किया गया उसमें भारत की सभी बातों को मानते हुए विकासशील देशों की चिंताओं का समाधान किया गया। तो ये तीन चार बातें इसके अंदर इस सम्मेलन की मोस्ट बातें थी, मुख्य बातें थी जो मैंने आपको बताई हैं। अब हम आगे पढ़ेंगे संयुक्त राष्ट्र संघ जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2015। इसके मैं आपको मुख्य बिंदु बता रही हूँ। ये कब आयोजित हुआ? देखिए बच्चों, ये आयोजित हुआ फ्रांस की राजधानी पेरिस में 30 नवंबर से 12 दिसंबर। इसको नाम दिया गया कॉप ट्वेंटी वन। इक्कीसवीं वार्षिक बैठक होने के कारण, सत्र होने के कारण इसे नाम क्या दिया गया? कॉप ट्वेंटी वन। क्वेश्चन आ सकता है कॉप ट्वेंटी वन क्या है, तो आप इसको यही कहेंगे संयुक्त राष्ट्र संघ जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2015 में हुआ, जिसको इक्कीसवीं वर्षगांठ होने के कारण से इसको कॉप ट्वेंटी वन नाम दिया गया। इसके मुख्य बिंदु देखिए, पृथ्वी दिवस के अवसर पर 22 अप्रैल को भारत सहित 175 देशों के प्रतिनिधियों ने पेरिस जलवायु परिवर्तन समझौते पर संयुक्त राष्ट्र संघ में हस्ताक्षर किए थे। सबसे पहला ये ऐसा था कि विश्व के इतनी बड़ी संख्या में देशों ने किसी समझौते पर, पहला अवसर था कि विश्व के इतने सारे देशों ने, इतने सारे देशों ने यानी कि 175 देशों ने पहली बार लोगों ने, देशों के प्रतिनिधियों ने किसी समझौते पर हस्ताक्षर किए थे।
और इसके, इसमें, इस हस्ताक्षर के बाद में सभी देशों को अपने देश के संसद से इस समझौते का अनुमोदन कराना होगा, ये ज़रूरी था। जो लक्ष्य रखा गया इस समझौते के प्रारूप में, वो था 21वीं सदी में दुनिया के तापमान में वृद्धि दो डिग्री से कम स्तर तक सीमित करने का लक्ष्य रखा गया। जीवाश्म ईंधन के उत्सर्जन में 2022 तक 175 गीगावाट अक्षय ऊर्जा का, अक्षय ऊर्जा उत्पादन का लक्ष्य भी रखा गया इसी समझौते के अंतर्गत। भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट करके इस समझौते पर जो टिप्पणी की थी वो देखिए, वो ये थी, पेरिस समझौते में ना तो कोई विजेता है और ना ही किसी की हार हुई है, लेकिन पर्यावरण को लेकर न्याय की जीत हुई है। ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ट्वीट में ये <clears throat> शब्द आए थे। फ्रांस के राष्ट्रपति ने भी इस समझौते को धरती के लिए महान दिन कहा। इस प्रकार अनेक विश्व के अनेक जाने माने लोगों ने इस समझौते के ऊपर अपने अपने विचार रखे। अब आता है हम
भारतीय संविधान व पर्यावरण संरक्षण। भारतीय संविधान में पर्यावरण संरक्षण के लिए क्या नियम बनाए गए हैं, क्या कानून बनाए गए हैं, उनके ऊपर अगर हम दृष्टिपात करें तो देखते हैं कि भारत में संविधान में बयालीसवें संशोधन के द्वारा पर्यावरण संरक्षण अधिनियम को पारित करते हुए संविधान के भाग चार में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों व मूल कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया। इसमें देखिए, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अनुच्छेद 48 में कहा गया कि राज्य पर्यावरण सुधार व संरक्षण की व्यवस्था करेगा तथा वन्य जीवन को सुरक्षा प्रदान करेगा। मूल कर्तव्य में जोड़ा गया, जिसके अंतर्गत वन, झील, नदी, अन्य जीव भी हैं जिनकी हम रक्षा करें। ये मूल कर्तव्य है व्यक्तियों के, ठीक है। इसके बाद में अनुच्छेद 21 में क्या कहा गया कि प्रत्येक व्यक्ति को उन गतिविधियों से बचाया जाना चाहिए जो उसके जीवन, स्वास्थ्य और शरीर को हानि पहुंचाते हैं, यानी कि ज्यादा से ज्यादा पर्यावरण जो प्रदूषित होता है उससे प्रत्येक व्यक्ति को बचाया जाना चाहिए। ये भी राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में आता है। इसके संविधान के तहत जो कानून से पर्यावरण से संबंधित जो कानून बनाए गए हैं, ये देखते हैं हम। सबसे पहला कानून है पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी। इसको जो स्वीकृति मिली वो 23 मई उन्नीस सौ छियासी को राष्ट्रपति की स्वीकृति मिली। इसके अंदर अगर कोई व्यक्ति किसी पर्यावरण का जो मानदंड है, निर्धारित मानदंड है, इनका उल्लंघन करने वाले को पांच वर्ष की कैद मिली, कैद होगी या फिर एक लाख का जुर्माने देने का प्रावधान है। एक बार, अगर एक बार गलती होती है तो, लेकिन बार बार अगर गलती होती है तो देखिए, अगर उसे वो बार बार निर्धारित मानदंडों का उल्लंघन करता है तो उसको क्या होगा, दैनिक पांच हजार रुपए का जुर्माना होगा, वो सात वर्ष की कैद का प्रावधान है इसके अंदर। और कोई भी औद्योगिक इकाई
चालू करने से पहले यानी कि प्रारंभ करने से पहले उद्योगपति को या व्यवसायी को किससे अनापत्ति प्रमाण पत्र लेना होगा? राज्य सरकार से अनापत्ति प्रमाण पत्र लेना होगा कि मैं यहाँ पर इस उद्योग को स्थापित करने जा रहा हूँ। दूसरा जो है कानून वो है वायु प्रदूषण निवारण व नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ इक्यासी। इस अधिनियम में जो राज्य सरकार है अपने विवेक से किसी भी देश को वायु प्रदूषण नियंत्रण क्षेत्र घोषित कर सकती है। तीसरा आता है हमारे पास में जल प्रदूषण निवारण व नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर, जिसमें संशोधन किया गया उन्नीस सौ अट्ठासी में। इस अधिनियम में जो है मुख्य विशेषता जल को प्रदूषण मुक्त रखने का उपायों से संबंधित है। उद्योगों की स्थापना होगी, वो पहले प्रदूषणकर्ताओं को कड़े से कड़े दंड व शास्ति देने का प्रावधान है। अगर किसी उद्योग को नदी किनारे या किसी नदी के किनारे, नदी के तट पर स्थापित कर दिया गया है और उसका जो औद्योगिक जो कचरा है पूरा का पूरा सारा का सारा नदी में बहाया जा रहा है, तो उस व्यवसायी को कड़े दंड का प्रावधान किया गया है। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में संशोधन किया गया। इस अधिनियम में वन्य प्राणियों के संरक्षण के लिए यह अधिनियम एक मील का पत्थर साबित हुआ। इसमें वन्य पशुओं के संरक्षण व प्रबंधन को सुनिश्चित किया गया। पशु शिकार व चमड़े व चमड़े से बनी वस्तुओं को निषिद्ध किया गया। अवैध आखेट की रोकथाम की गई। उल्लंघन पर अपराधियों को तीन से पांच वर्ष तक का कारावास व पांच हजार रुपए जुर्माना भी दिया गया। अब जो पर्यावरण जागरूकता संबंधी कुछ महत्वपूर्ण तिथियां हैं वो देखिए बच्चों। विश्व पर्यावरण दिवस आता है, मनाया जाता है पांच जून को। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, छोटा सा है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट। इसमें से एक क्वेश्चन आया रहता है हमेशा परीक्षा में, एक नंबर का जो शॉर्ट क्वेश्चन आते हैं उसमें। विश्व पर्यावरण दिवस है पांच जून का। पृथ्वी दिवस है बाईस अप्रैल को मनाया जाता है। विश्व ओजोन दिवस सोलह सितंबर को। वन महोत्सव अट्ठाईस जुलाई को। विश्व जल दिवस बाईस मार्च को। फिर एक आपके पास में टॉपिक है उपभोक्तावादी संस्कृति। उपभोक्तावादी संस्कृति वास्तव में क्या है इसको देखेंगे हम। उपभोक्तावाद एक ऐसी आर्थिक प्रक्रिया है जिसका सीधा अर्थ समाज के भीतर व्याप्त प्रत्येक तत्व उपभोग करने योग्य है। जो व्यवसायी होते हैं वो क्या करते हैं, जो ज्यादा से ज्यादा उपभोग की लोगों को अपनी ओर आकर्षित करने के लिए क्या करते हैं, विज्ञापनों का सहारा लेते हैं। तो व्यक्तियों को क्या लगने लगता है कि नहीं, हम तो इस चीज के बगैर जी ही नहीं सकते, ये चीज हमारे जीवन के लिए अति आवश्यक है। तो उनको चाहे गैर जरूरत भी हो, गैर जरूरी हो चीज, लेकिन फिर भी उन लोगों को लगने लग जाता है कि नहीं ये हमारे जरूरी है। तो यही है उपभोक्तावादी संस्कृति। कुछ दशकों से आपूर्ति का अर्थशास्त्र की अवधारणा भी खूब चल रही है कि माल बनाते रहो और ग्राहक तो मिल ही जाएंगे। जहां ग्राहक तैयार नहीं है वहां विज्ञापनों द्वारा आकर्षण पैदा करके ग्राहक तैयार किए जाएं। ये एक थीम सी बन गई है व्यवसायियों की, और यही है उपभोक्तावादी संस्कृति, केवल जिससे केवल एक उपभोक्ता के जेब के ऊपर अनावश्यक खर्च पड़ता है। क्रेडिट कार्ड, जो पैन कार्ड वगैरह है वो उनका गलत तरीके से उपयोग होता है। गलत तरीके से उपयोग भी क्या कहें, इसको कहेंगे विज्ञापन के प्रति आकर्षित होकर के अपनी जो कमाई है, गाढ़े पसीने की कमाई है, उपभोक्ता सिर्फ उन अपनी केवल ऐशो आराम की चीज़ों के ऊपर डाल देता है जो उनके लिए गैर ज़रूरी है, जो जीवन के लिए इतनी ज़रूरी भी नहीं है। इसका हम एक बहुत साधारण सा हम जो उदाहरण मैं आप लोगों को बताती हूँ कि अमेरिका की जनसंख्या विश्व की जनसंख्या का पाँच प्रतिशत है, मात्र पाँच प्रतिशत अमेरिका की जनसंख्या है, लेकिन फिर भी जो विश्व के सकल पेट्रोलियम उत्पाद हैं उनका बीस प्रतिशत व्यय वही अमेरिकी उपभोक्ता द्वारा किया जाता है। जो विश्व का सकल बीस प्रतिशत पेट्रोलियम उत्पाद है उसका जो उपभोग कौन करता है, अमेरिकी उपभोक्ता ही करता है। तो जनसंख्या तो केवल पाँच प्रतिशत है, लेकिन वो उपभोग उतना करता है। तो ये है कि विकसित और विकासशील देशों के द्वारा ज़्यादा से ज़्यादा दोहन किया जा रहा है, जो संसाधन है, प्राकृतिक संसाधन है, जो वास्तव में सीमित है, लेकिन और जो हमारे लिए नई पीढ़ी के लिए जो हमारी, हमारे पास में उनके लिए, हमारे पास में उनकी धरोहर है और हमें उनको संभाल के रखना है, लेकिन उनका अंधाधुंध दोहन ये एक व्यापक तौर पर समस्या के तौर पर हमारे सामने आ रहा है। तो ये है एक उपभोक्तावादी संस्कृति जो मैंने आपको बताई है इस लेसन के अंदर। अब ये चैप्टर हमारा तकरीबन तकरीबन कंप्लीट हो गया है पूरा। इसको मैंने आपको पॉइंट टू पॉइंट पूरी हर एक चीज़ को, हर एक पॉइंट को मैंने आपको एक्सप्लेन करने का प्रयास किया है। तो बच्चों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। चैनल को भी सब्सक्राइब करें आगे वाले आने वाले वीडियो ताकि आपको समय-समय पर उपलब्ध हो सके। आज के लिए धन्यवाद। अगली वीडियो में जल्दी ही मिलेंगे।